हेलो फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ सिंगर प्रॉमिस 1409 सिलाई मशीन की। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ खास है इसमें। तो आप देख सकते हो इसका जो अंदर का पार्ट है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, यहाँ मेंशन किया गया है। और इससे आप सबसे कम छूट पे 6000 तक खरीद सकते हैं ऑनलाइन। आप इस मशीन से जो शर्ट का बटन है वो लगा सकते हैं और उस बटन का जो होल होता है यहाँ पर मेंशन किया गया है कि फोर स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपका जो काज है या बटन का जो हॉल है वो भी आप इस मशीन के ज़रिए कर सकते हैं। और ये जो भी सामान आप देख रहे हैं वो आपको मशीन के साथ फ्री मिलेगा। आप पिक को भी इस मशीन के साथ कर सकते। अगर बात वेट का करें तो बहुत ही लाइट वेट है, फाइव के जी के आसपास इसका वेट होगा। और यहाँ एक हैंडल दिया गया है जिसकी सहायता से आप बहुत ही आसानी से इसे एक जगह से दूसरी जगह तक ले जा सकते हैं। ये फुट पैडल भी आपको मशीन के साथ मिल जाएगा और इसकी सहायता से आप मशीन चलाइएगा। अगर आपने कभी भी लाइफ में कोई सिलाई मशीन नहीं चलाया है तो भी आप किसी भी ब्रांड का जो इलेक्ट्रिक सिलाई मशीन होता है, जो बिजली से चलता है, उसे आप बहुत ही आसानी से चला सकते हैं, क्योंकि उसमें यही फुट पैडल दिया जाएगा आपको, जिसे पुश करने पे, दबाने पे ये मशीन चलने लगेगा और जैसे आप अपना पैर इस पर से हटा लीजिएगा तो मशीन रुक जाएगा। तो आपको ना तो सीखना है ना कोई प्रैक्टिस की ज़रूरत है। और मशीन के साथ आपको ये जो सारा सामान देख रहे हैं वो आपको मिल जाएगा इस मशीन के साथ। मशीन के फ्रंट में आपको दो नोब मिल जाएंगे, जिसमें कि ये पहला नोब है तो इसमें आप देख सकते हैं कि नो डिजाइन से आप स्टिचिंग सिलाई कर सकते हैं, जिसमें कि दो प्लेन है, एकदम सिंपल वाला डिजाइन आप कर सकते हैं। बाकी का जो सात है उसमें जिग जैक है और दो तीन डिजाइन दिए गए हैं। और बाकी ये जो ब्लू वाला आप देख रहे हैं तीन, उसमें आप चार स्टेप में जो बटन का जो हॉल है, काज है, वो कर सकते हैं। और अगर बात करें सेकेंड नॉब की, तो ये जो नॉब है उससे आप स्टिचिंग की जो लंबाई होती है उसको आप बढ़ा घटा सकते हैं, मतलब कि बहुत ही महीन सिलाई आप कर सकते हैं जो कभी भी खुल ही नहीं सकती है। अगर आप इसको जीरो से वन के बीच में कर देंगे तो बहुत महीन सिलाई हो जाएगी, और अगर आप फोर पे कर देंगे तो आप उस सिलाई को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं, उसे आप कच्चा सिलाई कर सकते हैं फोर पर डालने के बाद। और इसके नीचे में रिवर्स बटन है, इससे आप सिलाई को पक्का कर सकते हैं और आपका जो सिलाई है वो पीछे की तरफ से होना शुरू हो जाएगा। तो ये फ्रंट का साइड हो गया और अब हम इसका जो बैक साइड है वो देख लेते हैं कि इसके बैक साइड में क्या है। प्रेशर फुट लिफ्टर जो है वो आपको इसके बैक साइड में मिल जाएगा। और इसके, इसका जो लेफ्ट राइट साइड है उसमें आपको एक हैंड व्हील मिल जाएगा ऊपर की तरफ, आप देख सकते हो ये हैंड व्हील है।
आप इसे घुमा करके भी स्टिच जो है वो कर सकते हैं। और जो मशीन है उसके नीचे में मशीन का पावर ऑन और ऑफ़ का बटन दिया गया है। तो आप जैसे ही पावर ऑन करिएगा तो मशीन में एक एलईडी बॉल लगा है तो वो ऑन हो जाएगा। तो मशीन में जो बॉल लगा है उससे आपको स्टिचिंग करने में बहुत आसानी होगी।
और अगर।
बात करें इसके राइट साइड की तो राइट साइड में आपको थ्रेड कटर मिल जाता है। मतलब कि यहाँ आप देख सकते हो एक कटर है, यहाँ से आप जितना भी धागा है उसको काट सकते हो बिना कैंची की सहायता से। ऊपर की साइड से एक आपको और नॉट मिल जाता है। यहाँ से आप मशीन का जो स्पीड है, मोटर का स्पीड, उसे आप बढ़ा और घटा सकते हैं। इसे फोर से सिक्स के बीच में सेलेक्ट करके रख सकते हैं। तो मैं सिक्स पे रख दूँगी और इसे चेंज बिल्कुल भी नहीं करना है आपको कोई भी स्टिचिंग के दौरान। और अब हम लोग देखते हैं कि बॉबिन में धागा जो है वो कैसे भरते हैं। तो बॉबिन में चार हॉल दिए गए हैं, आप लोग देख सकते हो। इसी हॉल के अंदर हमको जो धागा है उसको डाल देना है पहले। और अब हम जो स्टैंड है उसके अंदर इसको नीचे की तरफ पुश करेंगे और फिर अब इसको हम राइट साइड की तरफ फिर से पुश करेंगे और जो धागा है उसको हम ऊपर की तरफ खींचेंगे। और यहाँ पर आप धागा को स्ट्रेट ले जाएं और यहाँ पर आप चित्र की सहायता से इस तरह से धागा को टर्न कर दें, मोड़ दें। तो अब हम धागा जो है उसको हाथ से पकड़ लेंगे और जो फुट पैडल है उसको दबाएंगे, जिससे कि मशीन चलना शुरू हो जाएगा और जो धागा है वो भरना शुरू हो जाएगा बॉबिन में। तो बहुत ही आसान तरीके से आप धागा को बॉबिन में इस तरह से फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। अब आप देख सकते हो कि धागा हमारा पूरा फिल हो चुका है, इसलिए अब ये चलना बंद हो गया। तो अब इसे हम लेफ्ट की तरफ, बाएं साइड की तरफ पुश करेंगे और फिर इसे प्रेस करके ऊपर की तरफ निकाल लेंगे। और अब इसे हम बॉबिन होल्डर में इसको लगा देंगे। तो आप देख सकते हो बॉबिन का जो हॉल है और जो बॉबिन होल्डर का जो हॉल है, दोनों को हम मैच कर देंगे और थोड़ा सा जो धागा है उसको हम बाहर की तरफ निकाल देंगे। तो आप बॉबिन होल्डर में बॉबिन को इस तरह से डालें। तो आप देख सकते हो कि किस तरह से मैंने धागा को इसके अंदर डाला है। तो आप भी इसी तरीके से लगाएं और आप इसको नीचे से इस तरह से लगाएं जैसे अभी मैंने लगाया है और आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। तो आप देख सकते हो इसका स्टैंड बना हुआ है और आपको ये लगाने के बाद एक टक सा आवाज़ आएगा और आप देख सकते हो कि ये और ये आपका स्टोरेज बॉक्स है, इसके अंदर आप मशीन का जो भी सामान है वो रख सकते हैं।
और यहाँ पर भी आपको इसका जो होल्डर है उसके अंदर टक करना है। तो इस तरीके से आप तो अब हम जो धागा है उसको नीडल में लगाएँगे। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो चित्र की सहायता से नंबर वन जो है उसमें आपको धागा को डालना है। तो नंबर वन जो आप चित्र में मेंशन किया गया है वहाँ से आपको नंबर टू की तरफ़ धागा को ले जाना है और फिर नंबर थ्री के तरफ़ होते हुए ऊपर ले जाना है आपको। और यहाँ पर एक स्टैंड है, इसको आप हैंड व्हील की सहायता से पहले ऊपर कर लें और फिर उसमें आपको इस धागा को टर्न करना है। तो हमारे, आप देख सकते हो ये जो स्टैंड है इसका वो ऊपर आ गया है और अब इसमें हम धागा को इसके अंदर डाल देंगे और यूँ टर्न लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमारा धा, धागा इसके अंदर चला गया और फंस गया इसमें। और अब इसे हम नीचे की तरफ़ ले जाएँगे नंबर फाइव की तरफ़। अब एरो का निशान दिया गया है और अब इसे हम नीचे में एक यहाँ से भी आप रेड रेड देख सकते हो लगा हुआ है, वहाँ पर भी आपको इसको टक करना है तो डाल देना है। तो यहाँ पर रेड मैंने आपको दिखाने के लिए निशान लगाया है। और अब जो धागा है आपको फ्रंट से बैक की तरफ़ ले जाना है, मतलब कि इसको पीछे की तरफ़ ले जाना है, आपको एकदम सीधे से पीछे की तरफ़ धागा लगाना है। और अब नीचे का जो धागा है उसको हमको इस धागा की सहायता से ऊपर ले आना है, हैंड व्हील की सहायता से। तो आप देख सकते हो हमारा जो नीचे का धागा है वो भी आ चुका है और ऊपर का धागा। तो इस तरीके से हमारा जो धागा है वो बहुत ही आसान तरीके से लग चुका है। तो चलिए अब मैं सिलाई करके आपको दिखाती हूँ। तो सिलाई करने के लिए सबसे पहले हम लोग नॉर्मल स्टिचिंग को सिलेक्ट कर लेंगे और इसका जो धागा का जो लेंथ है उसको थ्री पे कर देंगे और ये हमारा मोटर का स्पीड सिक्स पे रहेगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसा इसका सिलाई होता है। तो अब आप देख सकते हो कि मशीन में एक एलईडी बॉल भी लगा हुआ है जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाता है सिलाई करने में। तो अब मैं इसे इसका जो कटर है यहाँ पे थ्रेड कटर, वहाँ से कट कर लूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि कितना ही बेहतरीन इसका सिलाई हुआ है, कितना अच्छा से ये स्टिचिंग हो चुका है। और अब हम लोग जिग जैग वाला जो पैटर्न है उसको सेलेक्ट कर लेंगे और इस पर मशीन जो है वो चला करके देखेंगे कि यह किस तरह से हमारा सिलता है। तो आप देख सकते हो ये जो हमारा जिग जैग वाला है वो भी कितना फिनिशिंग और कितना अच्छा से स्टिच हुआ है। अभी नाइट के टाइम में मैं सिलाई कर रही हूँ और मुझे बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं हो रही है। क्या करेंगे, जिग जैग का जो दूसरा पैटर्न है उसको सेलेक्ट कर लेंगे और अब ये वाला भी हम लोग देख लेंगे कि यह डिज़ाइन किस तरह से कपड़े पे आता है।
तो अब आप लोग देख सकते हैं कि ये डिज़ाइन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है और ये भी कितना फिनिशिंग के साथ हुआ है। आप इसे नॉर्मल सूट पे या जो पायजामा का जो मोड़ी होता है या नीचे वाला साइड वहाँ पर भी डिज़ाइन बना सकते हैं। और ये एक ख़ास डिज़ाइन है जिसे आप प्लेन सूट पे बना सकते हैं या ब्लाउज या किसी भी चीज़ पे आप बना सकते हैं। तो देखते हैं कि यह किस तरह से ये डिज़ाइन हमारा बनता है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा डिज़ाइन है वो कितना सुंदर लग रहा है। तो अब हम लोग जो है ये जो स्टैंड है इसको हटा लेंगे और अब हम लोग जो बटन होल है मतलब कि काज, वो बनाना सीखेंगे। तो काज बनाने के लिए ये काज का जो स्टैंड है वो ले लेंगे। इसमें कोई सा भी एक बटन जिसका काज, जिसका होल आपको बनाना है वो डाल देंगे और इस स्टैंड को हम पहले मशीन में सेट कर लेंगे सिलाई मशीन में। तो आप देख सकते हो कि इस तरह से आपको ये जो आपको दिख रहा है छोटा सा यू बना हुआ, उसको ये जो स्टैंड है स्टील का, उसमें आपको लॉक करना है। तो इसको लॉक करने के लिए आप इसको बहुत आसान तरीके से नीचे डाल, नीचे करेंगे तो ये ऑटोमेटिक लॉक हो चुका है। इसे मैंने नीचे कर दिया है प्रेशर फुट लिफ्टर को। अब इसे मैंने ऊपर कर दिया तब बहुत आसानी से लग गया है। और अब इस, इसका जो है ये हम इसको नंबर वन पे आप देख सकते हो वन बना हुआ है तो वहाँ पर सबसे पहले डालेंगे और वन सेलेक्ट कर लेंगे स्पीड, धागा का लंबाई लेंथ, और ये हमारा वन कंप्लीट हो चुका है, आप देख रहे हैं। और ये नंबर टू जो है वो मैंने अब नंबर टू पे मैं कर रही हूँ तो ये नंबर टू हमारा हो चुका है। और अब इसे हम नंबर थ्री पे डाल देंगे फिर से, मतलब आप देख सकते हो नंबर थ्री जहाँ लिखा है उसे हम फिर से नंबर थ्री पे डाल देंगे। तो अब ये हमारा नंबर थ्री वाला जो स्टेप है ये हो चुका है। और अब इसे हम नंबर फोर पे डाल देंगे। तो आप देख सकते हो ये जो ब्लू वाला है नंबर फोर, तो अब इसे मैंने नंबर फोर पे डाला है। तो अब इसे हम फोर पे चलाएंगे। तो अब आप देख सकते हो हमारा सुंदर सा काज बटन का हॉल बन के तैयार है। इसे मैं आपको एक कॉपी पे समझा देती हूँ तो आपको समझना आसान होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जब हमने नंबर वन को सेलेक्ट किया तो आपका जो स्टिचिंग है वो इस तरीके से हुआ। और जब हमने नंबर टू को सेलेक्ट किया तो हमारा जो स्टिचिंग है वो इस तरीके से हुआ। और जब हम नंबर थ्री को सिलेक्ट किया हमने तो हमारा जो स्टिचिंग है वो इस तरीके से हुआ।
और जब नंबर फोर को सेलेक्ट किया हमने तो इस तरीके से हमारा जो काज है वो बन कर के कंप्लीट हो गया। और तो अब इसका जो बीच वाला कपड़ा है वो आपको हटा देना है।
तो अब आप देख सकते हो कि कितना आसान तरीके से हमारा जो काज है वो मशीन की सहायता से ही कंप्लीट हो गया है। तो ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगा, हाथ से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि बटन को किस तरीके से हम लोग को शर्ट में या फैब्रिक में लगाना है। तो ये हमारा बटन का स्टैंड है, तो इससे भी आसानी से आप बीच में ले आए यूँ यूँ के बीच में, और आप इसे नीचे कर दे प्रेशर फुट लिफ्टर को और ऑटोमेटिक आपका ये अटैच हो जाएगा। और अब आप देख रहे हैं कि दो स्टैंड बना हुआ है इसमें, और इस दोनों का यहाँ पर मशीन में दो हॉल बना हुआ है। तो दो जो हॉल बना हुआ है, ये दोनों हॉल में आपको ये दोनों स्टैंड जो है वो उसको टक करना है, मतलब उसके नीचे डालना है। और आपको इस तरीके से डालना है कि आगे के साइड से भी थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस बचे। तो आप मिला ले कि आपने जो लगाया हुआ है बटन का स्टैंड वो इस तरीके से लगा है कि नहीं। और इसके बाद हम इसके ऊपर कपड़ा डालेंगे और बटन डालेंगे, और बटन के अंदर चार हॉल होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो दो हॉल है तो उसके अंदर लगाएंगे। तो आपको हाथ हैंड व्हील की सहायता से पहले देख लेना है, मशीन नहीं चलाना है पैर से, नहीं तो आपका सुई टूट सकता है। तो पहले आप हैंड व्हील की सहायता से देख ले, या अगर आप हैंड व्हील की सहायता से भी लगा सकते हैं क्योंकि आपको ज़्यादा स्टिचिंग करना नहीं रहता है। तो आप अगर आपका जो धागा में नीडल है वो नहीं जा रहा है तो तो कच्चा सिलाई वाला जो नॉब होता है तो उसे आप बैक ले जाए, वन से पीछे की साइड ले जाए, मतलब अपना जो धागा का जो लेंथ है उसको कम कर दे, तो प्रॉपरली ये जाने लगेगा। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो दो हॉल था तो उसमें लग चुका है। अब कपड़े को हम थोड़ा सा आगे की ओर खींचेंगे और आगे वाला जो दो हॉल है तो उसके अंदर भी हम लोग को स्टिचिंग कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो बटन है वो एकदम ही अच्छे से लग करके तैयार हो चुका है। हम आगे का जो दो हॉल था तो उसका भी स्टिचिंग हमने कर लिया और बटन जो है हमारा एकदम अच्छे से लग चुका है। तो आप भी इस तरीके से बटन जो है वो मशीन की सहायता से लगा सकते हैं। इसी मशीन से आपको पिको करने के लिए एक अलग से स्टैंड खरीदना पड़ेगा, इसके साथ आपको नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हैं ये पिको का स्टैंड है और इस तरीके से आप पिको भी कर सकते हैं मशीन से। और मैंने जो सूट सिला है तो आप देख सकते हो ये अम्ब्रेला सूट बेल स्लीव के साथ और ये बेल स्लीव सूट, उसके बाद ब्लाउज लहंगे का, तो ये सब मैंने इसी मशीन से स्टिच किया है और बहुत ही आसानी से स्टिचिंग हुआ है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तो thank you for watching this video. ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you.